करैरा पुलिस ने हाथ भट्टी की कच्ची शराब एवं एक मोटरसाइकिल सहित दो आरोपी को किया गिरफ्तार। shivpuri जिले की करेरा थाना पुलिस ने 750 लीटर हाथ भट्टी की कच्ची शराब सहित दो आरोपियों को किया गिरफ्तार। उनके कब्जे से एक मोटरसाइकिल भी जब्त की गई है। करेरा थाना प्रभारी विनोद छावई ने बताया कि 21 जुलाई को सूचना मिली कि ग्राम वालूसा में गगन लोधी अपने खेत पर कच्ची शराब का अवैध धंधा कर रहा है। सूचना की तस्दीक हेतु मुखबिर के बताए स्थान पर करैरा पुलिस पहुंची। गगन लोधी के खेत कुआ पर दो व्यक्ति खड़े दिखे, जिनके पास एक मोटरसाइकिल, प्लास्टिक के तीन ड्रम तथा नीले रंग के प्लास्टिक का कट्टी रखी थी, जो पुलिस को देखकर भागने लगे, जिसे पुलिस ने घेराबंदी कर दोनों को पकड़ लिया। वहीं पुलिस ने दोनों के नाम पता पूछे तो उन्होंने अपना नाम बताया गगन लोधी पुत्र प्रकाश लोधी उम्र तेईस साल निवासी ग्राम वालूसा थाना करेरा तथा दूसरे ने अपना नाम बादाम लोधी पुत्र रट्टी लाल लोधी उम्र पचास साल निवासी ग्राम वलूसा का होना बताया। तब आरोपीगण के कब्जे से प्लास्टिक के तीन ड्रम तथा नीले रंग की प्लास्टिक का कट्टी जिनमें 720 लीटर हाथ भट्टी की कच्ची शराब जिसकी कीमत एक लाख बीस हजार रुपए एवं एक मोटरसाइकिल जिसकी कीमत एक लाख रुपए को विधिवत जब्त किया गया। आरोपी गगन लोधी बादाम लोधी को गिरफ्तार किया गया है।